नमस्कार, आप देख रहे हैं Aajkikhabar, आपके साथ मैं हूं अफीफा मलिक। टेक्नोलॉजी और एडवांसमेंट के इस ज़माने में ज़्यादातर लोग अब पूरी तरह से टेक्नोलॉजी पर डिपेंड हो चुके हैं। डिजिटल पेमेंट, बैंक के चक्कर और ट्रांजैक्शन से भरी ज़िंदगी को आसान बनाने के लिए यूनिफाइड पेमेंट इंटरफेस यानी यूपीआई ने आम लोगों की ज़िंदगी का हिस्सा बनते हुए कैशलेस रहने के सफ़र को और मजबूत कर दिया। यूपीआई का इस्तेमाल इतना ज़्यादा बढ़ गया है कि चाहे शॉपिंग हो या किसी रेस्टोरेंट में बैठकर खाना, हर कोई बस क्यूआर कोड स्कैन करके पेमेंट करने का आदी हो गया है। यूपीआई ने कैशलेस रहते हुए यानी बिना हाथ में पैसे रखते हुए पैसे के लेन देन को इतना आसान बना दिया है कि अब चाहे आपके पर्स में पैसे हो या नहीं, इससे आपके पेमेंट करने पर कोई फर्क नहीं पड़ता। क्विक पेमेंट्स के इस माध्यम से ना तो किसी का काम रुकता है, ना ही लंबे वक्त का इंतजार करना पड़ता है किसी ट्रांजैक्शन के लिए और ना ही बैंक के चक्कर काटने पड़ते हैं हाथ में पैसे आने के लिए। एक तरफ लोगों की ज़रूरत बन गया है यूपीआई, लेकिन देर सवेर हर चीज़ में बदलाव तो आते ही हैं। अब यूपीआई के रेगुलेशंस में भी कुछ बदलाव किए गए हैं। अब यूपीआई को संचालित करने वाला नेशनल पेमेंट्स कॉरपोरेशन ऑफ इंडिया NPCI ने 24 मार्च 2023 को जारी किए गए सर्कुलर में कहा कि यूपीआई से मर्चेंट ट्रांजैक्शन पर प्रीपेड पेमेंट इंस्ट्रूमेंट PPI फीस लागू की जाएगी। नए नियम के मुताबिक अगर कोई शख्स प्रीपेड पेमेंट इंस्ट्रूमेंट जैसे मोबाइल वॉलेट के जरिए व्यापारियों को 2000 रुपए से ज्यादा पैसे ट्रांसफर करता है तो उससे अब इंटरचेंज फीस देनी होगी। आपको बता दें कि PPI के अंतर्गत कार्ड और वॉलेट दोनों आते हैं। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक NPCI के सर्कुलर में 2000 रुपए से ज्यादा के ट्रांजैक्शंस पर ही ये इंटरचेंज फीस एप्लीकेबल है। ऐसा भी कहा जा रहा है कि NPCI ने अलग-अलग इंटरचेंज फीस तय की है। ये चार्ज मर्चेंट ट्रांजैक्शन यानी व्यापारियों को पेमेंट करने वाले यूजर्स को ही देना पड़ेगा। नेशनल पेमेंट्स कॉरपोरेशन के सर्कुलर के मुताबिक बैंक अकाउंट और PPI वॉलेट के बीच पीयर टू पीयर यानी P2P और पीयर टू पीयर मर्चेंट यानी P2PM ने किसी तरह के ट्रांजैक्शन पर कोई चार्ज नहीं देना होगा। इस नए नियम को 1 अप्रैल से लागू करने के बाद NPCI 30 सितंबर 2023 से पहले इसकी बारीकियां परखेगा।